ब्राजेंद्र जी, ग्राउंड वाटर को लेके पिछले साल जो रिपोर्ट्स आई और वो हमस्या में क्या हम कहीं आगे पढ़ पाएं, क्या आप समाधान देखते हैं, ग्राउंड वाटर करने हो रहे हैं, उनको रिचार्च करने के लिए, क्या अब तक जो पिछले एक साल म क्या वो सफिशेंट हैं, देखो मैं पिछले पांच सालों से, दुनिया की जो जल साक्षर्टा यात्रा है, उसमें हजारों जंहें ये बोल चुका हूं, कि जब तक हम अपने धर्ती का पेट पानी से नहीं भरेंगे, जब तक धर्ती में हमारे पेट को भरने की ताकत नहीं बचेगे, हमारा जो असली बैंक है वो RBI नहीं है, हमारा असली बैंक है अंडर ग्राउंड एक्यूफर, हमारा असली बैंक है भूजल के भंडार, और तुम्हें मालूम है पूर्णीमा, 72% अंडर ग्राउंड एक्यूफर ओवर्डाफ्ट हो गये हैं, जिसमें से 39% तो बे जादा खतरनाक है, इसलिए जो काम हमें भूजल के पुनर भरन का करना चाहिए था, वो काम हमने ठीक से नहीं किया, ना उसके लिए हमने जल साक्षर की, ना भूजल पुनर भरन के लिए जो एक एट्मोस्वेर बिल्डिंग का काम था, वो किया, हमें जो असली काम करने की जरूरती वो नहीं किया मैं इस नहां कह सकता हूं कि हमने 10,800 स्क्वार किलमेटर जमीन में अंडर ग्राउंड एक्टिफर रिचार्ज करने के काम किये और कहीं भी आर्टिफीशल रिचार्ज नहीं किया हमने अपनी वाटर बॉडिज को ऐसी जहें बनाया जहां हमें जहां हमें अंकनफाइंड और जेन्टल फैक्टिर मिले हमने फैक्टिर्स का करेक्टर समझकर उसके ऊपर जल्सराशना का निमान किया और उस जल्सराशना ने धर्ति का पेट पानी से भर दिया इसलिए हमें कहीं भी आर्टिफिशल रिचार्ट करने की बिल्किल जरूरत नहीं हुई मैं यही कहता हूँ कि भारत में जो हमारे भूजल के भंडार है उनको आज सबसे पहली जरूरत है भरने की मैंने सुनाया कि भारत सरकार ने अंडरगाउंड एक्यूफर मैपिंग के काम कराए है अब यह कितने ठीक हैं कितने गलत हैं यह तो मैं नहीं जानता लेकिन फिर भी इन एक्यूफर मैपिंग से यदि हम कुछ समझ सकते हों तो उसको उप्योग कर ले तो मेरे गूरू ने अंपर किसान ने कुवे में डाल के सिखा दिया था कि देखो यहां कैसे एक्यूफर है तो वो डिरेक्ट एक्यूफर की समझ में सीग गया था अब हमारी सरकार जो एक्यूफर मैपिंग के नक्से बनवा रही है उसने पता नहीं बने नहीं बने क्या हो रहा है उसको जल्दी से करने की जवर्त है रिचार्ज करने की जवर्त है